दोनों तोड़ ले गया वैए होई होई कसम से यह पढ़ा एक दोनों तोड़ दिये देखो तो शाम का टाइम है और बिनी पानी डाल रहा है पेड़ों में और हम आपको दिखाते हैं कि आज क्या हुआ है कि कल हमने टोका था कि यह बंदर किस पे नजर न पड़ जाए तो बंदर की नजर दूसरे ही दिन पड़ गई और उन साहब ने इसका काम तमाम कर दिया पता नही मम्मी क्या है हम तो नहीं जानते लेकिन हमने सोचाता यह बढ़ा हो जयेगा तो यह मिठु के काम आय葉 तो खाता है यह शॉक से दोनों तॉड लें आगा सण दोनों तोड दिये धिक्कों बंदरले क्या मिलता है नो को समन में नहीं आता है कल देखा आज यहाल हो गई मिठू के देदे से खा लेगा दोई थे तो यह मिठू के लिए लिए आए क्यूंकि वह इसी टाइप की चीज खाता है बीजों वाली तो यह शौक से खाएगा मिठू से नहीं चाप आएगा मिठू कीज लो नहीं चाप आएगा मिठू मिठू वह शौक से खाते हैं यह कीज लो कीज लो कीज चोड़ दे कि लो पकड़ लो से अपने हाथ से पकड़ लो इससे अच्छे से बहुत अच्छे से पकड़ो हालो बेटू तुमारे लिए बंदरों ने तोड़ दिया है कि तुमको इतना पसंद है यह मैं बेटू तुमको इतना पसंद है यह मेट, क्यों बेटे इतनी जल्दी इतना खा धाला और यहां पर जूली बैठी है और इधर यह लेटे हुए है ठंडी जमीन है पानी डला हुआ है मज़े लूता है जूली के इतना निशान कैसे है गहरा देखो जूली यह क्या हुआ तुमारे देखे देखें जूली देखें आए यह किसी ने काटा है जूली लगा दे बोरो प्लस जैड़ कही है अधिनी महिन्दी कैसे गिर गही यह बताऊ मेहिन्दी का प्राड गिरा कैसे है नहीं गिरा कैसे यह बताऊ बंदर तो नहीं कूद है सारा काम बंदर होगा है हर वीडियो मेरे बंदर का जिक जरूर आता है हर काम वीडियो बंदर ही करते हैं अगर नीबू खटे ना होते तो यह भी किसी को नहीं मिल पाते इसका भी काम तमाम कर देते यह बंदर यह बाइटो यह बाइटो यह बाइटो दर गए विचारें तो पुन्नु की आलत पराद है क्या हुआ है तुप पकड़ने आ रहा ग्या तो बंदर इसको फुर्बंद जाएगा यह बंदर को भगाने गया था लेकिन जब बंदर दोड़ा तो खुद भाग कड़े हुए अब जा रहे हैं किसको कैसे खड़ा होगा यह बता है इमने शाक छाटी थी तो यह पतली पतली हो गई है ना इसकी पहले तो मोटी मोटी थी ना तो खड़ा रहे था था आप छाट के पतली हो गई है यह मेरा इलोग वीरा कितना बेतरी चल रहा है फ्रेश फ्रेश हाँ तुमने सब काल पानी डालना के एक तुम तरोतर कर दिया है अब शाम को डालना पानी तब ही तो जमीन के लिए के लिए दिख रहे है यह हमारा कलेंडरा का पेड़ है यह कलेंडरा में यह फूल इतने प्यारे लगते हैं और चोट चोटे से होते हैं लेकिन पूरे पेड़ में घच के आते हैं तो यह बड़ा खूबसूरत पेड़ लगता है तो हमने सोचा इसको भी कैप्चर कर लें यह क्यों महरूम रजाय मेरी नजरों से और मेरे कैमरे से तो आपको यह फूल कैसे लग रहे हैं अगर अच्छी लग र दीजेगा चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजेगा आप मिलते हैं किसी नेक्स्ट विलोग में तब तक के लिए अला हाफिज